हे गाईस मैं आर्तियाज आप सभी के साथ शेयर केरूए एक हाई प्रोटीन प्रॉपर मील की रेसिपी जिसे आप अपने डिनर में लंच में इंक्लूट कर सकते हैं और अगर कोई वेट लॉस डाइट पे नहीं है तो वो भी इसे अपनी मील में इंक्लूट कर सकता है बहुत कोई भी सामान अपने डाइट में इंक्लूट कर रहें कोई भी खाने की चीज उसमें कितनी कैलिरीज अगर आप वो जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इसका वेट बता होना चाहिए तो उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँ या आप इस तरह का कोई एक मशीन खर कोई हाता है तो उससे यहाँ पर जितने वििणे सिंट्रियंक गर्लेज कर लिएं हैं बहुती का सिर्टा पर अगर हम एस यूज कर लेते हैं तो यहाँ पर जटने इंग्रींईंट मेंarkan आं सारी की डाली रीस और कितने ग्राम कितने सारी कहीज है यह सारी आप डिस्रिप् तोड़ा सोगलों करके हम इतक करेंगे ऐदा छोटा में जीरा अग Zusch Dota अगए अवरे इंभियरा सिस्टम के अच्छा होता है हमारे सपी सिस्टम के लिए अच्छा होता है अब मैं इसमें करीब तो यहां पर जीरा और सर्सोदाना अच्छे से तेल में फ्राइब हो गया है अब मैं इसमें आट करूँगी लहसुन और हरी मिर्ज या पपी टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और अगर आप चाहें तो यहां पर जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी आट कर सकते हैं इसको ह एक मिनट तक मैंने लो फ्लेम पर ही फ्राइब किया है हाई या मीरियम हीट मैंने नहीं की थी और अब मैं इसमें आट करूँगी थोड़े से करी पते तो अगेन करी पते हमारे वेट लॉस डाइट के लिए बहुत ही हल्री होते हैं हमारी आई साइट के अच्छे होते हैं और साथी साथी हमारे बॉड़ी में जो हामफुल टॉक्सिंस होते उनको फ्लश आउट करता है तो ओवर आल जो करी पता होता है बहुत ही अच्छा माना जाता है है हल्री होता है हमारी बॉड़ी के लिए तो अगर आपके पास हो तो आप इसमें आड कीजेगा और अब मैं इसमें आड करूंगी एक छोटी प्याज मैंने लिए आपर कट करके इसको जितने भी मैंने इंग्रीडियंट यूज किये हैं यह सारे आप डिस्क्रिप्शन वाक्स में सेट कर लीजेगा वहां पर मैं कैलरी मैंशिन कर दूंगी और अब हम प्यास को हलका सच में फ्राय कर साथ में इसमें आड करेंगे थोड़े से मसाले तो यहां पर आधा छोटा चमच हल्दी मैं आड कर रही हूं साथ में आड करेंगे आधा छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर अगर आपकी हरी मिर्च तीक ही हो तो लाल मिर्च आड करनी के ज़रूरत नहीं है और मैं इसमें एक छोटा चमज धनिया पाउडर तो इस धनिया पाउडर को मैंने घर पर बनाया है इसमें थोड़ा सा जीरा और काली मिर्च भी है तो अगर आप इसकी रेसिपी चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजेगा मैं लिंक शेयर कर दूँगी करीम एक डिर साल पह कर लेंगे ताकि मसालो का कच्छा पन निकल जाए और हमारे टमाटर भी अच्छे से सफ्ट हो जाए तो यहां पर आपको बताना चाहूंगी अगर आपके पास धनिया पाउडर में जीरा काली मिर्च नहीं तो आप अलग से थोड़ा सा जीरा कर एक चौथ हाई चमच और थ सरफ धनिया पाउडर डाल के भी आप इसको बना सकते हैं तो अब मैं यहां पर ले रहा हूँ यह अपना मेन इंग्रीडियन्ट जो कि है चना डाल चना डाल रिच इन प्रोटीन होती है इन फाइबर होता है डाबिटिक पेशन के लिए अच्छी होती और यह पूरी रेसिपी ग्लुटेन फ्री है तो यहां पर यह जो डाल मैंने ली है इसको मैंने भीगो कर लिया है दो घंटे के लिए मैंने भीगोया था आप चाहें तो राद भर भीगो सकते हैं भीगोने से हमारी डाल जल्दी पग भी जाती है और इसके और भी बहुत सारे फायदे है वीडियो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हमारा जो दूसरा में इंग्रीडेंट है वो है यह लॉकी यहां पर मैंने 200 ग्राम लॉकी लिए है कटी हुई 200 ग्राम लॉकी में सिर्फ 24 कैलेरी है तो यह लॉकी जो होती है लो इन कैलेरी होती है और साथी साथ इसमें पा तो यहां पर हम इस दोनों को अच्छे से पका लेंगे वैसे तो इस दाल में 3-4 लोगों की सर्विंग है अराम से खा सकते हैं बड़ दो लोगों के लिए प्रॉपर मैं मिल शेयर कर रही हूं जिसमें मैंने 60 ग्राम दाल का यूस किया है चना दाल का और 200 ग्राम मैंने लौकी इसको हम हाई फ्लेम पर करीब एक से दो मिनट तक इसी तरीके से चलाते भी भून लेंगे तो आप इसे वेट लॉस दाल भी बोल सकते या फिर लौकी चना डाल करी बोल सकते हैं अगर आपको दाल की तरह बनाना हो तो थोड़ी पतली बनाई और सबजी की तरह बनाना हो त आप एक छोटी कर्टोरी और आप इसके साथ कीनव ले सकते या फिर दल्या भी ले सकते है तो मैं जो इसके साथ शेयर कर रही बहुती बढ़ी आप्षाण शेयर कर रहे तो वीडियो को एंड तक देखिएगा तो यहां पर एक से दो मिन तक मैंने फ्राय कर लिया है अब मै इसमें एड़ करूंगी वन एन हाफ कप पानी अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें उबाल आ जाने देंगे तो अब आप देख सकते हैं कि हमारी दाल में अच्छा उबाल आ गया है इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसको कवर करतेंगे और कवर करके नहीं इसको म तो एक तरफ हमारी दाल पक्री धरम आगे की तयारी कर लेते हैं यहां पर मैंने 40 ग्रामी फ्रेश पनीर ली है आप 40-50 ग्राम टेख ले सकते हैं और यहां पर कीनवा तो यहां पर कीनवा को मैंने एक लीटर पानी में पहले पानी को अच्छे से बॉइल गया उसमें थोड़ कीनवा लिया था अगर आपके पास मशीन नहीं है जिस पर वेट कर सके तो यहां पर आधा कप लगभग कीनवा लीजेगा और इसको इस तरीके से बॉइल कर लीजेगा तो यह बड़िया पक चुका है कीनवा हाइं प्रोटीन होता है ग्लूटेन फ्री होता है और बहुत ही दाटी की रोटी बाजरा रोटी कोई भी रोटी एक या दो ले सकते हैं तो अब हमें क्या करना यहां पर जो मैनी पनीद लिए इसको छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लेंगे अब चाहें तो बड़ा-बड़ा भी कर सकते लेकिन हम इसे छोटा-छोटा-छोटा मैं आप सभी की कॉमेंट्स के रिप्लाय करती हूं और अगर आप मेरी रेसिपी स्ट्राय करते हैं तो इसके लिए आप यहां पे तयार हो चुका है वाई फटाफट से अपना ये राइस भी तरह से तयार कर लेते हैं तो एक तरफ हमारी दाल पकरी इधर अपना आगे का इसको हलका सा है स्टर करेंगे तो आप हम इसने अड़ करना जो पनीर को हमने छोटे-चोटे पीसिस में कट करें रख ए उसको और यहां पर बनीको हलका सा फ्राय करेंगे करीब 1-15 मिनिट तक मेडियुम आइब पर आप इसको फ्राइ कर लीजे तो यहां पर ही मील मैंने बहुत ही अच्छा आइडिया शेयर किया है आप लोगों के साथ इस तरीके से आप अपनी मील को हाई प्रोटीन बना सकते हैं और यह पूरी मील ग्लोटेन फ्री है लेस ऑईल का यूज हुआ है और बहुत ही हाई इ यहां पर हमारे कीनवा इस तरह से मैंने आपको यह कीनवा की रेसीपी बताई आप इस तरह कि सब्सक्राइब बनाते तो यह बहुत ही ज़दा टेस्टी लगते आप इसको एक को आज़िए भी खा सकते हैं थोड़ा सा नमक और डाल की मैंने बहुत हिश्का नमक डाला था और यह डाल और सब्जी दोनों के साथ बहुती बढ़िया जाता है, अगर आप gluten-free खाना चाहते और राइस नहीं लेना चाहते तो पीनवा बहुती अच्छा option है, और यह Amazon पे आपको easily मिल जाएगा, आप online इसको बाय कर सकते हैं, यहां पे हमारा पीनवा भी ready है, इसको हमें जादा फ्राइ नहीं करना है, बस एक मिनट तक मैंने इसको लो फ्लेम पर ही mix दिया है, यह हमारा रेडी है, और दाल में भी लगबग सीटी आ चुकी है, अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं, तो यहां पे दाल में मैंने करीब 5-6 सीटी लगाई है और उसके बार मैंने से को 10 मिनट तरा ठंडा होने दिया है, आई अब हम इसको ऐपन करके देखते हैं मैज करके करते हैं, डाल कैशले दाल कना हाई कि दाल अजव दाल कहा ही अगर के पास हो क्या चलश से ही का बाट और प्क येbek संवाजिगा तो हम पास हो आड किया है, अग्दिया हमारी हमारी अजला से थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए इस तरीके से मैश करते हुए जिससे कि हमारी दाल थोड़ी सी तूट जाएगी तो यह दाल बहुती टेस्टी लगती और बहुती ईजी टू प्रिपेर है इस दाल को जरूर से ट्राइब कीजेगा और सबसे अची बात है कि बहुती ज तो आएए मैं आपको फटा-फट इसको सर्फ करके दिखाती हूँ तो सबसे पहले मैं आपको दाल को सर्फ करके दिखा देती हूँ यह दाल, रोटी, राइस दोनों के साथ ही बहुती बढ़िया लगेगी और आप इसको as it is काटोरी में लेकर भी खा सकते हैं दो लोगों की मैंने सर्फिंग शेयर करी है पर सर्फिंग आपको इसमें 390 कैलरी के आसपास मिल रही है जो की बहुती बढ़िया है हमें डिनर और लंच में इंक्लूट करने के लिए और मैं आपको यहाँ पर बात बताना चाहूंगी अगर आप यह राइस मील बना लेते हैं अगर आप सिंगल परसन तो आप यह दो लोगों का मील बना कर जैसे आपने लंच में खाया तो आप थोड़ा सा अपना बचा लीजे फ्रिज में रख लीजे फिर आप डिनर में इ खा देती हूं आइमीन हमारा किनवा राइस यह भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और दोनों का कॉंबिनेशन बहुत ही परफेक्ट है अगर आप अपने डाइट में राइस नहीं लेना चाहते तो किनवा को इंक्लूट कर लीजे तो अगर आपको मेरा वीडियो प होती टेस्टी प्यारा सा यमी समील बन के तयार है प्लीज उसे ट्राइ कीजेगा कॉमेंट और फीडबेक शेयर कीजेगा मैं आपको जल्द मिलती हूं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ तिल एंड इट हैपी एंड स्टे हैपी बाबाई टेक कियर